नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल में। और आज हम आपके लिए लेकर आए हैं केमिस्ट्री के मोस्ट इम्पोर्टेंट MCQ की सीरीज़ हिंदी में। तो चलिए बढ़ते हैं हमारे पहले प्रश्न की ओर। चॉकलेट स्वास्थ्य के लिए हानिकारक हो सकती है। जी हाँ, चॉकलेट स्वास्थ्य के लिए हानिकारक हो सकती है क्योंकि उसमें काय की मात्रा अधिक होती है, जिंक की, निकल की, सीसे की या फिर कोबाल्ट की। काय की मात्रा ज़्यादा होती है चॉकलेट में, जिंक की, निकल की, सीसे की या फिर कोबाल्ट की। क्या है राइट आंसर, चलिए पता करते हैं। आपको पता है तो फटाफट कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिए। इसका राइट आंसर है सीसा। अगर सीसा इस, इसमें सीसे की मात्रा ज़्यादा होती है, इसलिए हम इसको ज़्यादा नहीं खाना चाहिए हमें। मोनोजाइट बालू में निम्न में से कौन सा खनिज पाया जाता है? पोटेशियम, यूरेनियम, थोरियम या फिर सोडियम। पोटेशियम तो बिल्कुल नहीं पाया जाता है और यूरेनियम भी नहीं पाया जाता है। तो इसका आंसर राइट कौन सा है? थर्ड नंबर का थोरियम। थोरियम जो है मोनोजाइट बालू में पाया जाता है। बढ़ते हैं हमारे तीसरे प्रश्न की ओर। किस प्रकार की अभिक्रिया से सबसे अधिक हानिकारक विकिरण पैदा होती है? ठीक है, किस प्रकार की अभिक्रिया से सबसे अधिक हानिकारक विकिरण पैदा होती है? संलयन अभिक्रिया, विखंडन अभिक्रिया, रासायनिक अभिक्रिया या फिर प्रकाश रासायनिक अभिक्रिया। देखिए, प्रकाश रासायनिक अभिक्रिया से तो किसी प्रकार की कोई हानिकारक विकिरण पैदा नहीं होती, क्योंकि इसका सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है फोटोकेमिकल रिएक्शन का जो है फोटोसिंथेसिस, है ना। और फोटोसिंथेसिस तो से तो एनर्जी मिलती है, पौधे अपना भोजन बनाते हैं। रासायनिक अभिक्रिया भी नहीं हो सकती क्योंकि रासायनिक अभिक्रियाएं बिल्कुल हम बहुत इम्पोर्टेंट होती हैं और हम लोग उनको करवाते हैं और हमें एक नया कंपाउंड उससे मिलता है। विखंडन अभिक्रिया भी कम हानिकारक होती है, लेकिन संलयन अभिक्रिया जो फ्यूज़न है, ठीक है ना, वो सबसे ज़्यादा हानिकारक विकिरण को क्या करती है, पैदा करती है। तो इसका रासायन जो आंसर है, आंसर नंबर वन, संलयन अभिक्रिया। अब पढ़ते हैं फोर्थ क्वेश्चन की ओर। टाइट्रियम किसका समस्थानिक है? ऑक्सीजन का तो है ही नहीं, ठीक है ना। उसके बाद फास्फोरस का, उसका भी नहीं। इसमें आपको पता है कि समस्थानिक इसमें केवल एक का ही ये हाइड्रोजन का, ठीक है ना। ट्राइटियम, ड्यूटेरियम, ट्राइटियम और प्रोटियम ये किसका समस्थानिक है? हाइड्रोजन के, तो ठीक है ना। तो ट्राइटियम है हमारा क्वेश्चन, तो किसका है समस्थानिक? हाइड्रोजन का। हाइड्रोजन बम किस सिद्धांत पर आधारित है? हाइड्रोजन बम किस सिद्धांत पर आधारित है? नियंत्रित विखंडन अभिक्रिया, अनियंत्रित विखंडित विखंडन अभिक्रिया, फिर नियंत्रित संलयन अभिक्रिया या फिर अनियंत्रित संलयन अभिक्रिया। देखिए, जो नियंत्रित विखंडन, कंट्रोल्ड जो रिएक्शन है, ठीक है ना, और अनकंट्रोल्ड, तो अनकंट्रोल्ड रिएक्शन जो है उस पर आधारित है। तो इसका जो राइट आंसर है अनियंत्रित संलयन अभिक्रिया, ठीक है ना। दो अभिक्रियाएं होती है, नाभिकीय संलयन और नाभिकीय विखंडन। नाभिकीय संलयन जो है न्यूक्लियर फ्यूजन, ठीक है ना, और नेक्स्ट पर हम आते हैं क्वेश्चन पर। परमाणु ऊर्जा के उत्पादन में प्रयोग किया जाने वाला आइसोटोप निम्नलिखित में से कौन सा है? U two thirty five, uranium two thirty five, two thirty eight, two thirty four या फिर टू थर्टी सिक्स। तो इसका राइट आंसर है uranium U two thirty five, uranium two thirty five. Short form में हम इसको लिखते हैं। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। पहली बार परमाणु बम कहाँ फेंका गया था? आप सबको इसका आंसर पता है, नागासाकी में भी नहीं, टोक्यो में भी नहीं, हांगकांग में भी नहीं, तो कहाँ पर फेंका गया था इसको? हिरोशिमा में। सूर्य में ऊर्जा का निरंतर जो सृजन है किस कारण होता रहता है? सूर्य में ऊर्जा का निरंतर सृजन किस कारण होता रहता है? आप सभी को इसका आंसर पता है कि नाभिकीय संलयन, इससे ऊर्जा नियंत्रण जो निरंतर सृजन होती रहती, तो आंसर है नाभिकीय संलयन। पढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। हाइड्रोजन बम किसने विकसित किया था? हाइड्रोजन बम किसने विकसित किया था? J Robert Oppenheimer, Edward Teller, Samuel Cohen, इनमें से कोई नहीं। ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर है, आपको नहीं पता हो तो हम बता देते हैं, इसका राइट आंसर है एडवर्ड टेलर। सूर्य की ऊर्जा का मुख्य कारण है, अभी हमने देखा भाई नाभिकीय संलयन, ठीक है ना। तो ये जो ऑब्जेक्टिव थे आप इनको पढ़ते रहिए, आशा करते हैं आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट साबित हो। Thank you.